भारत के एफएमसीजी कंपनीज में जाना माना नाम डाबर इंडिया लिमिटेड पर प्रस्तुति में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपने आयुर्वेदिक और कुदरती प्रोडक्ट्स के लिए मशहूर डाबर इंडिया को प्रमोट किया था बंगाल के बर्मन फैमिली ने। डाबर का मेजर Business Segment है कंज्यूमर केयर सेगमेंट, जिसमें खुद डाबर एक बड़ा ब्रांड है। इसके साथ हैं वाटिका हेयर केयर के लिए, हाजमोला है डाइजेस्टिव्स के लिए और फेयरनेस के लिए है फेम। दूसरा सेगमेंट फूड एंड बेवरेजेस में आता है, juices, beverages and food items. Juices के लिए रियल एक जाना माना ब्रांड नेम है। कुल मिला के डाबर के पास है four business segment, consumer care, food and beverages, retail and others. इन चारों में बड़ा नाम है कंज्यूमर केयर, जिसका इनकम में शेयर है 88% और प्रॉफिट में है 94%। इसके बाद आता है दूसरा नंबर फूड और बेवरेजेस में, जिसका इनकम में शेयर है 10% और प्रॉफिट में शेयर है 6%। और रही बात रिटेल और अदर्स की, ये लॉन्ग टर्म के लिए इवॉल्विंग बिजनेसेस हैं, धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन के मुताबिक भारत के एफएमसीजी कंपनीज में डाबर का रैंक आता है पांचवा, और इसके पास एक ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है जिससे वो भारत के अर्बन और रूरल मार्केट से हमेशा जुड़ा रहता है। इनका संबंध रहा है करीब 67 लाख रिटेल आउटलेट्स से। ये सबूत है डाबर भारत में बहुत बड़ा कंज्यूमर ब्रांड और रिटेल प्लेयर है। डाबर शेयर मार्केट में एक बहुत बड़ा नाम इसलिए भी है कि इसमें है प्रमोटर स्टेक 67% और उनके साथ जुड़े हैं इंस्टीट्यूशंस जिनका होल्डिंग है करीब 25%। डाबर के कामयाबी में उसका Dividend पॉलिसी का भी हाथ है। उसका जनरेशन जो इधर हरा कलर में दिखाया गया है वो ऑपरेशन से आता है और रेड वाला जो Dividend है ये ऑपरेशंस के जनरेशन से ही पेमेंट हो रहा है। जो भी बाकी अमाउंट होता है वो इक्विटी से जुड़ा जाता है। तो कंपनी का ताकत हर साल इक्विटी को हरा वाला सरप्लस ऐड होता है। Dividend पॉलिसी डाबर का इसलिए भी मशहूर है कि उसमें फाइनेंशियल डिसिप्लिन है और फाइनेंशियल स्ट्रेंथ है। अपने डिसिप्लिन्ड Dividend पॉलिसी की वजह से कंपनी के नेट इक्विटी हर साल बढ़ती जा रही है, एक्सेप्ट इन एफवाई 18-19 जब भी एक्स्ट्रा Dividend था। और इसका असर यह हुआ है कि कंपनी के टोटल एसेट्स में करीब 70% आता है इक्विटी से, और ये इक्विटी भी ऐसे ग्रो हो रहा है कि अगर आप कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट ले लें फ्रॉम 5733 टू 7700, 3 ईयर सीएजीआर आता है वेरी स्ट्रांग 10.3%। ये डाबर का असली ताकत की पहचान है। इन सभी बैकग्राउंड के साथ हम देख सकते हैं कि कंपनी की शेयर मूवमेंट की ट्रेंड में भी एक असेंडिंग Channel देखा जा सकता है, लेकिन इससे कंपनी को फायदा होगा या नहीं वक्त ही बताएगा। 537 के मार्केट प्राइस पे फिबोनाची Retracement बनता है 71.9%, जिसके बाद 52 वीक हाई को पहुँचने के लिए है 45 रुपीस। उसका अचीवमेंट सिर्फ इस पर निर्भर है कि परफॉर्मेंस से कोई बड़ा ट्रिगर आ जाए। रही परफॉर्मेंस की बात, Dabur as a company revenue growth हुआ 10% और प्रॉफिट ग्रोथ हुआ 5.6% 18-19 में। उसके बाद के साल में कंपनी को सामना करना पड़ा लास्ट क्वार्टर में कोविड का इंपैक्ट पार्शियली, तभी तो रेवेन्यू ग्रोथ गिरकर हो गया 2% और प्रॉफिट का ग्रोथ हुआ करीब डेढ़ परसेंट। ट्वेंटी ट्वेंटी वन हर एक क्वार्टर में सेकेंड क्वार्टर के बाद ग्रोथ दिखाया गया और कंपनी खुश थी कि उन्होंने किया है ग्रोथ 9.9%, लेकिन ये ग्रोथ आया एक छोटे बेस के ऊपर और मार्केट इससे खुश नहीं था क्योंकि मार्केट देखता है CAGR of 3 years from 2017-18 to 2021 growth था रेवेन्यू में 7.3% और प्रॉफिट में था 6.4%। इससे मार्केट का रिस्पांस पॉजिटिव नहीं था। EBITDA में गिरावट कंपनी को सामना करना पड़ा, जैसे पिछले दो सालों में भी किया था, पहले जून 18 में, उसके बाद मार्च 20 में। इस साल मार्च 21 क्वार्टर में करीब 3.5% का गिरावट आ गया, जिसकी वजह थी इनपुट इन्फ्लेशन, जो रॉ मटेरियल्स थे from agricultural commodities, packing materials और स्पेशलिटी केमिकल्स, जिसमें बढ़ोतरी आई करीब करीब 6%। कंपनी ने 3% तक तो प्राइस रिवाइज करके फोर्थ क्वार्टर में पास ऑन किया, फिर भी जो बैलेंस है उसको इस साल में एफ वाई ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में क्यू वन में पास ऑन करने की सोच रहे हैं। कंपनी के परफॉर्मेंस से नाखुश मार्केट ने 52 वीक हाई ऑफ 582 से लाया प्राइस को 537, करीब 10% fall from the middle of April till middle of May. पिछले 10 वीक्स में हम ब्लू कैंडल्स और उनके क्वांटिटीज और रेड कैंडल्स और उनके क्वांटिटीज वीक वाइज कंपाइल करें तो हमको पता चलेगा कि डोमिनेशन था ब्लू कैंडल्स और ब्लू क्वांटिटीज का वीक 5 तक, उसके बाद आया डोमिनेशन रेड का और इससे हो गया bullish trend converted into totally bearish. A change of trend में आपको साफ-साफ नजर आएगा कंपनी के रिजल्ट्स का इंपैक्ट। जो रिजल्ट आए फ्राइडे सेवेंथ मई को, जब प्राइस नीचे आया बहुत बड़े वॉल्यूम के साथ, और उसके बाद भी ये गिरावट चालू रहा। दूसरा मंडे भी क्वांटिटी बहुत बड़ा था और अब प्राइस तो गिर रहा है और क्यूमुलेटिव क्वांटिटीज भी नेगेटिव जोन में है। इसकी वजह से असेंडिंग Channel और फिबोनाची Retracement का अभी कोई मतलब नहीं रहा। ये रिजल्ट्स के गिरावट के बैकग्राउंड में अगर हम पिछले 12 महीनों के परफॉर्मेंस देखें तो डाबर का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है। FMCG के जो इंडेक्स का परफॉर्मेंस था 21%, डाबर का था उससे आधा करीब 10%, और गोदरेज का 50%, मैरिको के 60% के पीछे ये बहुत कमजोर नजर आया। इस संकट से उबरने के लिए डाबर को टाइम और मेहनत ज्यादा लगेगा। डाबर एक बहुत जाना माना नाम अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो के लिए, नेचुरल प्रोडक्ट्स और आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स। मार्केट पेनेट्रेशन सारे भारत में इसकी पहुँच है, अच्छा distribution network, strong balance sheet और ट्रांसपेरेंट Dividend पॉलिसी, लेकिन उसका रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी में डिसअपॉइंटमेंट आया पिछले एक साल में। मार्जिन में भी गिरावट आ गई because of input inflation. Results की वजह से मार्केट में गिरावट और कंपनी के शेयर प्राइस में बहुत बड़ा नुकसान। आशा करते हैं कि डाबर फिर से उबर के अपना स्ट्रांग रिकॉर्ड को कायम रखेगी। आपको ये वीडियो पसंद आया हो, ऐसे ही रिसोर्सफुल वीडियोस आप ये Info Card पे एक्सेस कर सकते हैं अंडर STOCK LEARNING SIMPLIFIED। आपकी लाइक, शेयर और कमेंट की इंतजार है। अगर आप पहली बार ये Channel को विजिट कर रहे हैं, कृपया सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसे ही वीडियो के इंटीमेशन आपको हर हफ्ते पहुँचे। आपके इंटरेस्ट के लिए, सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक Disclaimer, ये वीडियो का पर्पस सिर्फ इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और अवेयरनेस है। इससे कोई सोलिसिटेशन और रिकमेंडेशन टू बाय, सेल और होल्ड सिक्योरिटीज से संबंध नहीं है। आप अपने जरूरत के मुताबिक कॉम्पिटेंट प्रोफेशनल एडवाइस हमेशा ले लें।